नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम December महीने का पूरा नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर एनालिसिस करने वाले हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं December 2021 के, उन सभी को आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। चाहे आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हो या SSC का कर रहे हो या छत्तीसगढ़ के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हो, उन सभी एग्जाम्स के लिए आज का ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। पूरा December महीना आपका कवर होगा। हाँ, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं एक भी मिस नहीं होगा, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो कवर किया जाएगा। इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पता है कि कहाँ से मिलता है, टेलीग्राम चैनल पे मिलता है। तो अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको पीडीएफ 24 घंटे के बाद अवेलेबल करा दिया जाता है, तो वहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए डिस्कशन की तरफ बढ़ते हैं और आज का जो हमारा पहला टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हर चार वर्ष में एक बार नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की तरफ से हमारे देश में बाघों का सर्वेक्षण किया जाता है, टाइगर्स का सर्वेक्षण किया जाता है और देखा जाता है कि इनकी स्थिति किस प्रकार से है। लेकिन इसके अलावा एक और परंपरा चली आ रही है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की तरफ से, वो है ये हर साल ये देखा जाता है कि हमारे देश में बाघों की स्थिति किस प्रकार से है, यानी कि उनके सेहत की स्थिति किस प्रकार से है, उनकी मृत्यु की स्थिति किस प्रकार से है, जन्म दर किस प्रकार से, ये भी आंकड़ा जो है प्रत्येक वर्ष देखा जाता है। तो 2021 के आंकड़े के अनुसार, यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी 2021 में एक डेटा जारी करता है और कहता है कि इस वर्ष यानी कि सिर्फ 2021 में भारत में लगभग 126 बाघों की मौत हुई है। और ये एक बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि आपको पता है कि विलुप्त होती प्रजातियों के कैटेगरी में आईयूसीएन के रेड लिस्ट में बाघों का भी रखा गया है। तो इतनी बड़ी संख्या में अगर बाघों की मौत होती है तो भारत सरकार के साथ साथ पूरी दुनिया के लिए एक चिंता का विषय है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि हाल ही में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021 में भारत में लगभग कुल कितने बाघों की मौत हुई, तो आंसर आपको लेना है 26। अगर स्टेट वाइज अगर आप देखोगे तो भारत में सबसे ज़्यादा बाघ कौन से राज्य में पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर 44 बाघों की मृत्यु हुई है। तो मृत्यु के मामले में मध्य प्रदेश सबसे आगे है। इसके बाद आ जाता है महाराष्ट्र, जहां पर 26 बाघों की मौत हुई है 2021 में, और कर्नाटक में लगभग 14 बाघों की मौत हुई है। इस तरह से आप ध्यान रखिएगा। और जैसे मैंने बोला कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की तरफ से शुरुआत में मैंने आपको बताया कि प्रत्येक चार साल में बाघों के ऊपर एक सर्वेक्षण किया जाता है। पहला सर्वेक्षण दो हज़ार में किया गया था। और भारत में बाघों को संरक्षित करने के लिए लगातार ठोस कदम उठाए जा रहे हैं और इसका परिणाम भी दिखा। जब 2006 में पहली रिपोर्ट रिलीज की गई तो भारत में बाघों की संख्या सिर्फ 1411 था। उसके चार साल के बाद जब अगला रिपोर्ट जारी किया गया 2010 में, तो भारत में बाघों की संख्या बढ़कर हो गई 1706। और उसके बाद 2014 में जब सर्वेक्षण जारी किया गया तो भारत में बाघों की संख्या 2226 हो गई। और अभी जो सबसे लेटेस्ट आंकड़ा है, हालांकि 2022 में फिर से सर्वेक्षण का रिपोर्ट आएगा, लेकिन अभी सबसे लेटेस्ट 2018 का है और इसके अनुसार वर्तमान समय में भारत में बाघों की संख्या जो है वो 2967 यानी कि उनतीस सौ सड़सठ या फिर आप लगभग 3000 भी कह सकते हो। एग्जैक्ट अगर आंकड़ा जानना है तो उनतीस सौ सड़सठ। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी 2018 के आंकड़ों के अनुसार भारत में वर्तमान समय में बाघों की संख्या कितनी है, तो उनतीस सौ सड़सठ होगा। सबसे अधिक बाघों की संख्या किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में आप 526, इसके बाद कर्नाटक में आ जाता है 524। तो इस तरह से आप स्टेट वाइज भी याद रख सकते हो। इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण आंकड़े हम देख लेते हैं। जब 2018 में ये डेटा रिलीज किया गया तो उस समय सबसे अधिक बाघों की गिरावट परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो वो था छत्तीसगढ़। 2014 के आंकड़ों में छत्तीसगढ़ में 48 बाघों की संख्या हुआ करता था और वही जब 2018 में रिपोर्ट रिलीज हुआ तो बाघों की संख्या हो गई छत्तीसगढ़ में आपका सॉरी 46 हुआ करता था। और उसके बाद जब 2018 का रिपोर्ट रिलीज हुआ तो बाघों की संख्या छत्तीसगढ़ में 19 हो गया। मध्य प्रदेश में अगर आप यही देखोगे तो 308 से बढ़कर 526 हो गया, यानी कि सबसे अधिक बढ़ोतरी भी मध्य प्रदेश में हुआ था। ठीक, तो ये कुछ प्रमुख आंकड़े बाघों के सर्वेक्षण से संबंधित, चाहे डेथ से रिलेटेड हो या फिर 2018 में इनका जो चार वर्षों में वार्षिक रिपोर्ट, चार वर्षों में जो इसका रिपोर्ट रिलीज होता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का, उस आधार पे आप यहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान रख सकते हो। अब नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी यानी कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण है क्या, इस बात को भी आपके लिए जानना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि डायरेक्ट यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की अगर हम बात करें तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को बनाया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। इसका गठन किया गया था December 2005 में। किसे? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को। ठीक है, 2006 में इसे, इस एक्ट को अमेंड किया गया और 2000 December 2005 से ये कार्यरत है। 2006 के नाम से एक बिल आया और उसके बाद ये कार्यरत है। ठीक है, तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के बारे में आप इतना याद रखिएगा। और भारत में बाघों के संरक्षण हेतु जो जिम्मेदार संस्था है वर्तमान समय में वो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है। और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के गठन से पहले एक और अथॉरिटी कार्य किया करता था, अथॉरिटी नहीं, उसे सिर्फ एक प्रोजेक्ट के तौर पर कार्य कर रहा था जो कि आप कह सकते हो कि बाघों के संरक्षण से संबंधित कर रहा, कार्य कर रहा था, उसका नाम था प्रोजेक्ट टाइगर, जो कि कब से कार्य कर रहा है? 1973 से कार्य कर रहा था। उसके बाद नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को और प्रॉपर वे में बाघों के संरक्षण के लिए गठित किया गया। ठीक, अब प्रोजेक्ट टाइगर के तहत ही इस नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का गठन किया गया था। चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, United Nation Security Council counter terrorism committee. United Nation Security Council का एक पार्ट है ये, या फिर आप इसे उसका एक संघ कह सकते हो, जो टेररिज्म को काउंटर करने के लिए यह कमेटी कार्य करता है। इस कमेटी का गठन किया गया था जब अमेरिका में 26/11 का हमला हुआ था। उसके बाद टेररिज्म को काउंटर करने के लिए एक अलग से संस्था की ज़रूरत महसूस हुई और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के तहत से उसे परामर्श देने के लिए, उसे सलाह देने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया, जिसे United Nation counter terrorism committee कहा जाता है। अब न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि जनवरी 2022 यानी कि इस महीने के लिए भारत को जो है United Nation Security Council counter terrorism committee यानी कि इस संस्था का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल आतंकवाद विरोधी समिति यानी कि United Nation Security Council counter terrorism committee की अध्यक्षता करेगा जनवरी 2021-22 में भारत। और भारत ने आखिरी बार इस कमेटी की अध्यक्षता कब किया था? 2012 में किया था। तो एक लंबे अंतराल के बाद भारत को जो है इस कमेटी का अध्यक्षता करने के लिए कहा गया। और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जब भी कोई वर्ल्ड मीटिंग बैठता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से मीटिंग बैठाया जाता है, तो भारत बहुत मजबूती से जो है अपना पक्ष रखता है आतंकवाद के खिलाफ। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे जोरों शोर जोर शोर से अगर कोई आतंकवाद का मुद्दा उठाने वाला कंट्री है तो वो भारत है, और ये भारत के पास एक बेहतर अपॉर्चुनिटी भी है। ठीक, आतंकवाद विरोधी समिति संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की एक सहायक संस्था है, जैसे मैंने आपको बताया। और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव, इस प्रस्ताव का नाम याद रखिएगा 1373 की निगरानी के लिए इसे स्थापित किया गया है। तो प्रस्ताव भी आपसे यहाँ पर क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है, इस बात को भी याद ध्यान रखिएगा। यहाँ पर और इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में भी जानने के लिए कि आखिर ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी है क्या। तो हम में से अधिकांश लोग, आप में से अधिकांश लोग ये बात, इस बात को जानते हो कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है पूरी दुनिया में शांति स्थापित करने के लिए और जितने भी आ, जो कार्य होते हैं, चाहे आतंकवाद से रिलेटेड कार्य हो या सिक्योरिटी से रिलेटेड कार्य हो, तो उस परिप्रेक्ष्य में ये एजेंसी काम करती है। और यूनाइटेड नेशन के जो छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं उसमें से एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का गठन कब किया गया? 1945 में किया गया, याद रखिएगा। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है अमेरिका के न्यूयॉर्क में, इस बात को भी याद रखिएगा। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कुल कितने मेंबर होते हैं? तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के टोटल 15 मेंबर है, जिसमें से 5 जो हैं वो परमानेंट मेंबर हैं और 10 नॉन परमानेंट मेंबर है।
21 और 22 के लिए भारत को भी इसका नॉन परमानेंट मेंबर अपॉइंट किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा कि वर्तमान समय में Bharat United Nation Security Council का नॉन परमानेंट मेंबर है। 2021-22 के लिए ये पांच कंट्री को जो है नॉन परमानेंट मेंबरशिप दिया गया है, जिसमें भारत भी है। और इन नॉन परमानेंट कंट्री का जो कार्यकाल होता है वो दो वर्ष का होता है। पांच जो इसके प्रमुख अंग हैं, यानी कि पांच जो इसके स्थायी सदस्य हैं, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन कौन से कंट्रीज हैं, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, इसके अलावा आपका चाइना भी है, इसके अलावा आपका रसिया भी है, इसके अलावा आपका हो गया ब्रिटेन, और इसके अलावा एक हो गया आपका फ्रांस। ये जो पांच कंट्री हैं वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से रिलेटेड इतनी जानकारी भी आपको होना चाहिए। अगला जो टॉपिक है वो है हेल्थ इंडेक्स, जो कि नीति आयोग द्वारा हाल ही में इस इंडेक्स से संबंधित चौथा संस्करण जारी किया गया है। भारत में आपको पता है कि नीति आयोग एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है, सरकार को सलाह देता है, सरकार के द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं उस पर रिपोर्ट तैयार करता है और विभिन्न प्रकार के सर्वेक्षण भी नीति आयोग द्वारा किया जाता है। अलग-अलग क्षेत्र के लिए अलग-अलग टाइप के सर्वेक्षण नीति आयोग जारी करता रहता है। इसी के तहत हेल्थ सेक्टर से संबंधित भी एक रिपोर्ट जो है नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। चौथा संस्करण हाल ही में जारी किया गया और इस इंडेक्स का जो रेफरेंस ईयर है या फिर आप इसे आधार वर्ष कह सकते हो, तो ये आधार वर्ष कौन सा है? 2019 और 20, यानी कि 2019 और 20 के आंकड़े के आधार पर ही नीति आयोग द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। अगला पॉइंट पे आपको ये याद रखने की जरूरत है कि इस रिपोर्ट में तकनीकी सहायता नीति आयोग को किसने प्रदान किया? तो तकनीकी सहायता नीति आयोग को प्रदान किया health and family welfare ministry और इसके साथ साथ वर्ल्ड बैंक, यानी कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और विश्व बैंक की तकनीकी सहायता की मदद से नीति आयोग द्वारा यह स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण जो है वो जारी किया गया। अब यहां पर आपको ध्यान रखना होगा टॉप कंट्रीज और टॉप स्टेट और बॉटम स्टेट। तो टॉप स्टेट में आ जाता है आपका केरला, उसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद तेलंगाना, उसके बाद आ जाता है आपका आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। ये टॉप स्टेट है। टॉप वन का नाम खासकर याद रखिएगा क्योंकि आपसे क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है। बॉटम में अगर आप देखोगे तो यूपी का नाम आप याद रखिएगा। इस रिपोर्ट के अनुसार यूपी सबसे निचले पायदान पे है, उसके बाद बिहार का नंबर आता है, उसके बाद एमपी का नंबर आता है, उसके बाद राजस्थान का नंबर आता है। अगर आपसे छत्तीसगढ़ का रैंक पूछा जाता है तो छत्तीसगढ़ का रैंक है ट्वेल्थ। क्लियर है? चलिए बस इतनी बात को याद रखिएगा। लेकिन आपको यहाँ पर नीति आयोग के बारे में भी पता होना चाहिए क्योंकि कई बार नीति आयोग से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। तो नीति आयोग का सबसे पहले याद रखिएगा कि प्लानिंग कमीशन यानी कि योजना आयोग के जगह पे 1 जनवरी 2015 से कार्य कर रहा है, आज से सात साल पहले। ठीक, अगर आपसे पूछ दे कि नीति आयोग का पूरा नाम क्या है तो नीति आयोग का पूरा नाम है national institute for transforming India. तो इस तरह से आप जो है नीति आयोग के बारे में भी याद रखिएगा। अब ये ये बात तो आपको पता होगा कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, यानी कि आ, कौन है? श्री नरेंद्र मोदी अभी इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। उपाध्यक्ष का नाम याद रखिएगा, राजीव कुमार अभी वर्तमान समय में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, तो अमिताभ कांत अभी वर्तमान समय में इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है। अच्छा, ये भी याद रखिएगा कि किस मंत्रालय के अंतर्गत नीति आयोग काम करता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग के अंतर्गत में ये कार्य करता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इतनी बातों को आपको याद रखना होगा। अगला जो टॉपिक है वो है गुड गवर्नेंस इंडेक्स, यानी कि सुशासन सूचकांक 2021। प्रत्येक वर्ष अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के अवसर पर 2018 से प्रत्येक वर्ष जो है सुशासन सूचकांक जारी किया जाता है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि अटल बिहारी वाजपेयी, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म दिवस कब है, तो 25 December को, और इसी 25 December को सुशासन दिवस के रूप में भी मनाया जाता है और इसी दिन इस इंडेक्स को जारी किया गया। इस सूचकांक को कौन से डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किया जाता है ये भी याद रखिएगा, तो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा इसे तैयार किया जाता है। और अगर हम पूरे इंडिया की बात करें, ग्लोबल अगर कोई रैंकिंग रिलीज हुआ है गुड गवर्नेंस से रिलेटेड, तो उस इंडेक्स को क्या कहते हैं? चैंडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स। इस इंडेक्स के अनुसार एक इंटरनेशनल इंडेक्स है। गुड गवर्नेंस में भारत की जो 2021 में रैंकिंग है वो है फोर्टी नाइन्थ। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। तो अब हम गुड गवर्नेंस से रिलेटेड जो भारत ने अपने लेवल पर जिस इंडेक्स को जारी करता है उसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देख लेते हैं। तो इस इंडेक्स को तैयार करने में टोटल 58 इंडिकेटर्स को शामिल किया गया है, यानी कि अंठावन संकेतक और 10 क्षेत्र यानी कि 10 सेक्टर को शामिल किया गया है। प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये इंडिकेटर्स और क्षेत्र को आप याद रखिएगा। अब इंडेक्स को है पूरे भारत के चाहे राज्य हैं, चाहे छोटे राज्य हैं, चाहे पहाड़ी राज्य हैं, चाहे केंद्र शासित प्रदेश हैं, इन्हें चार भागों में यानी कि चार ग्रुप में डिवाइड किया गया है। एक है ग्रुप ए, ग्रुप बी, इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट स्टेट या फिर पहाड़ी राज्य भी आप इसे कह सकते हैं, और चौथा ग्रुप जो कैटेगरी हो जाता है वो केंद्र शासित प्रदेशों का हो जाता है। अब हम इनकी रैंकिंग देख लेते हैं कि कौन-कौन से कैटेगरी में कौन-कौन से राज्यों ने बेहतर परफॉर्मेंस किया या फिर टॉप रैंकर हैं, क्योंकि क्वेश्चन आपसे यहीं से पूछा जाएगा। पहले नंबर पे आप देखोगे ग्रुप ए में तो गुजरात आता है, ग्रुप बी में महाराष्ट्र आता है, तीसरे नंबर पे गोवा आता है। ग्रुप बी में अगर हम चले तो पहले नंबर पे आता है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे राजस्थान और तीसरे नंबर पे आपका गुड गवर्नेंस में छत्तीसगढ़ आ जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। North east and hill states की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश पहले नंबर पे, मिजोरम दूसरे नंबर पे, उत्तराखंड तीसरे नंबर पे। अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो इसमें पहले नंबर पे दिल्ली, दूसरे नंबर पुडुचेरी और तीसरे नंबर पे दमन एंड दीव आ जाता है। तो इस तरह से आप सुशासन सूचकांक के बारे में याद रखेंगे। चलिए अगला जो टॉपिक है वो है भारत ने प्रलय मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। कहां से किया है ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है, और इस मिसाइल के जो फीचर्स हैं वो इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। तो इस मिसाइल को सबसे पहले किसके द्वारा विकसित किया गया? डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation के द्वारा। ठीक है, इस मिसाइल, यह मिसाइल किस टाइप का है? तो कम दूरी का यह मिसाइल है, याद रखिएगा। सतह से सतह मार करता है, यानी कि सरफेस टू सरफेस ये मार करता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सरफेस टू एयर मार करता है या फिर सरफेस टू सरफेस मार करता है, तो याद रखिएगा कि प्रलय नामक मिसाइल जो है वो सरफेस टू सरफेस मार करने वाली एक मिसाइल है। और यह जो है कहाँ से लॉन्च किया गया, तो ये भी सबसे पहले याद रखिएगा कि यह है बैलिस्टिक मिसाइल है। बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है मैं आपको आगे बता रहा हूँ। और इसे कहाँ से लॉन्च किया गया, तो उड़ीसा के तट से दूर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। और इस द्वीप को पहले किस नाम से जाना जाता था? इस द्वीप को पहले ना जाना जाता था विल्लर द्वीप के नाम से। इस बात को भी याद रखिएगा। और इस द्वीप को जब आ, हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम का निधन हुआ तो उसके बाद उनकी स्मृति में इस द्वीप का नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया, याद रखिएगा। और एक बालासोर द्वीप है, वही इन्हीं दो जगह से खासकर मिसाइलों का प्रक्षेपण जो है वो होता है। और यह सतह से सतह मार करने वाला कम दूरी का एक बैलिस्टिक मिसाइल है। इसके कुछ फीचर्स देख लो। यह मिसाइल 10 मीटर या उससे कम की सटीकता के साथ 150 किलोमीटर से 500 किलोमीटर की दूरी के लक्ष्य को जो है वो नष्ट कर सकता है। 10 मीटर का यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल, देखिए एक्चुअली में होता क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल में टारगेट पहले से फिक्स किया जा सकता है। यानी कि अगर आप मान लो कि यहाँ बैठकर आपको पाकिस्तान में किसी जगह पे अटैक करना है या किसी भी जगह पे अटैक करना है तो आप वहाँ टारगेट पहले सेट कर सकते हो, और जब यह बमबारी करेगा रॉकेट जहाँ पर लॉन्च होगा तो 10 मीटर के रेडियस में इसे वहाँ पर एग्जैक्ट एकदम गिराया जा सकता है। ठीक, तो इसकी क्षमता जो है 10 मीटर या उससे कम की सटीकता पे ये अटैक कर सकता है और किलोमीटर 150 से 500 किलोमीटर तक लक्ष्य को भेज सकता है। यह एक मोबाइल लॉन्चर है, यानी कि इसे मोबाइल से भी लॉन्च किया जा सकता है और 350 किलोमीटर किलोग्राम से लेकर 700 किलोग्राम तक का पेलोड ले जा सकता है, यानी कि वॉरहेड ले जा सकता है, जो गोला बारूद होता है उसे। ठीक, ये बैलिस्टिक मिसाइल है। जैसे देखो एक रॉकेट लॉन्च होता है ना, तो जब रॉकेट लॉन्च होता है तो उसके कुछ कुछ पार्ट्स अलग होते जाते हैं और लास्ट में सिर्फ वही लॉन्च होता है जो उसका लॉन्चर होता है, लॉन्च जो सैटेलाइट होता है वो आगे जाता है, बाकी लॉन्चर अलग अलग हो जाते हैं। तो बैलिस्टिक मिसाइल में भी वही होता है, ये अलग अलग पार्ट जैसे जैसे इसका रेंज बढ़ते जाता है वो अलग अलग होते जाता है और लास्ट में सिर्फ बच जाते हैं वॉरहेड यानी कि पेलोड।
ठीक है, चलिए सरल भाषा में समझाने की कोशिश किया मैंने आपको। इसके अलावा प्रलय के अलावा भारत में और किस किस टाइप के बैलिस्टिक मिसाइल पाए जाते हैं, यानी कि बनाए गए हैं, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। तो आ जाता है आपका प्रहार, ब्रह्मोस, पृथ्वी सीरीज, अग्नि सीरीज, ये सब जो है क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल भारत के, जो कि डीआरडीओ द्वारा विकसित किए गए हैं। अगला, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। कब सम्मानित किया गया? 17 December 2021 को। 17 December 2021 को खास क्या होता है, तो इस दिन भूटान का जो है वो राष्ट्रीय दिवस होता है, ठीक, याद रखिएगा। और इसी दिन जो है हमारे देश के प्रधानमंत्री को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। इसका नाम है नगदक पेल की खोरलो, इसी सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और यह आधुनिक भूटान के पहले डुक ग्यालपो है, ये नगदक पेल के खोरलो। ये ग्यालपो का मतलब क्या है, यानी कि यहाँ के प्रशासक को ग्यालपो कहा जाता है, ठीक, के रूप में उग्येन वांगचुक की ताजपोशी का ये प्रतीक माना जाता है यह अवार्ड, तो याद रखिएगा। चलिए अगला जो टॉपिक है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल की तरफ से अप्रूवल दिया गया कि महिलाओं की जो शादी का मिनिमम एज 18 साल था उसे बढ़ाकर पुरुषों के समान 21 वर्ष कर दिया जाए। केंद्रीय मंत्रिमंडल की तरफ से ये अप्रूवल दे दिया गया है, यानी कि अब गर्ल्स के लिए भी 21 साल और बॉयज़ के लिए भी 21 साल। पार्लियामेंट में अगर बिल पास हो जाता है, राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाती है, तो दोनों के लिए 21 हो जाएगा। हालांकि मंत्रिमंडल की तरफ से मंजूरी मिल गया तो पार्लियामेंट में भी लगभग ये बिल जो है वो पास हो जाएगा। और यह किस अधिनियम में संशोधन करके किया जाएगा, तो बाल विवाह निषेध अधिनियम, यानी कि प्रोहिबिशन चिल्ड्रन मैरिज एक्ट 2006 में अमेंडमेंट किया जाएगा। इसके अलावा कुछ पर्सनल लॉज हैं, जैसे हिंदू लॉज हो गए या फिर कोई और लॉज हो जाते हैं जहाँ पर शादी की उम्र से संबंधित मिनिमम आयु को तय किया गया है, तो उसमें भी अमेंडमेंट करके इसे 18 से 21 वर्ष किया जाएगा, ठीक, याद रखिएगा। और यह निर्णय किस कमेटी की सिफारिश पर लिया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा। जया जेटली की अध्यक्षता में 2020 में एक कमेटी गठन किया, कमेटी का गठन किया गया था। जया जेटली कौन है, तो ये समता पार्टी की पूर्व प्रमुख है जया जेटली, इन्हीं की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया। कब? 2020 में। 4 सदस्यीय यह कमेटी था जिनके सिफारिश के आधार पर यह फैसला जो है वो लिया गया है। कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखने योग्य है कि आखिर जो शादी का मिनिमम एज तय किया गया है भारत में, वो कब कब और किस आधार पे किया गया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि शादी का जो उम्र है भारत में सबसे पहली बार कब तय किया गया, कानून के दायरे में लाया गया, तो ये लाया गया आपका 2000 उनतीस में इस वक्त लाया गया आपका शारदा अधिनियम। शारदा अधिनियम के तहत भारत में गर्ल्स के लिए मिनिमम आयु तय किया गया, शादी के लिए कितना? चौदह, और बॉयज के लिए कितना किया गया? अट्ठारह। इसी शारदा अधिनियम का नाम बदल दिया गया कब? दो हज़ार उनतीस में। दो हज़ार उनतीस में बाल विवाह प्रतिबंध अधिनियम, बाल विवाह प्रतिबंध अधिनियम, ये दो हज़ार उनतीस, सॉरी दो हज़ार उनतीस कहाँ से आएगा यार, उन्नीस सौ उनतीस, ठीक, और ये उन्नीस सौ उनतीस, क्लियर है। तो उन्नीस सौ उनतीस का यह जो अधिनियम है वो तय किया कि जो गर्ल्स का मिनिमम एज होगा वो चौदह वर्ष होगा, बॉयज़ का अट्ठारह वर्ष होगा। और इसके बाद इस अधिनियम में अमेंडमेंट किया गया कब? नाइनटीन सेवेंटी एट में, जिसके अनुसार गर्ल्स का जो मिनिमम एज है वो अट्ठारह किया गया और बॉयज़ का जो मिनिमम एज है वो इक्कीस साल किया गया। और फिर दो हज़ार छह में एक एक्ट आता है, उस एक्ट का नाम क्या है? जैसे हमने अभी यहाँ पर पढ़ा, इस एक्ट का नाम था बाल विवाह निषेध अधिनियम दो हज़ार छह। और सिर्फ इसे एक रिवाइज किया गया था इस एक्ट को। उस एक्ट में भी अट्ठारह वर्षीय लड़कियों के लिए था और लड़कों के लिए इक्कीस वर्ष। लेकिन अब दो हज़ार इक्कीस नाम से इस बिल में अमेंडमेंट किया गया, अमेंडमेंट अभी हुआ नहीं है, किया जाएगा, जिसमें दोनों की एज को जो है वो बराबर किया जाएगा। बस इतनी बात को आप याद रखिएगा। चलिए अगला जो टॉपिक है यूनेस्को अमूर्त विरासत सूची। हमने बार बार पढ़ा है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में पढ़ा है, बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ा है, लेकिन यूनेस्को की तरफ से कुछ और हेरिटेज लिस्ट भी जारी किया जाता है जो कि संरक्षण उस क्षेत्र को करने का कार्य करता है यूनेस्को की तरफ से। तो ये नाम है यूनेस्को इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट। और हाल ही में यूनेस्को के इस इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में कोलकाता में आयोजित किया जाने वाला दुर्गा पूजा को शामिल किया गया है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और इसके साथ ही भारत में टोटल इंटेंजिबल हेरिटेज साइट की संख्या हो जाती है बारह प्लस एक, यानी कि टोटल तेरह। हाल ही में दुर्गा पूजा को शामिल किया गया है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। ये भी ध्यान रखिएगा कि यूनेस्को द्वारा हेरिटेज साइट की लिस्ट किस प्रकार से जारी किया जाता है, तो टोटल छह प्रकार से जारी किया जाता है, या फिर यूनेस्को जितने भी क्षेत्र को संरक्षित करती है तो किन कैटेगरी के आधार पर करती है, तो छह कैटेगरी ने छह कैटेगरी में इन्होंने डिवाइड कर रखा है। पहला है UNESCO world network of biosphere reserve, तो इसमें भारत के टोटल कितने बायोस्फीयर रिजर्व को शामिल किया है अब तक, तो बारह हो जाता है। इसके अलावा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की अगर हम बात करें तो प्रॉपर अगर भारत की बात करें तो सैंतीस है और तीन मल्टीनेशनल है भारत के साथ मिलकर, वो तीन हो जाते हैं। तो total 40 world heritage list site यानी कि भारत में है, और सबसे लेटेस्ट लेटेस्ट कौन सा है? धौलावीरा है। और UNESCO memory of the world register की अगर हम बात करें तो इसमें भारत के एट साइट जो है वो शामिल है। UNESCO global geo park network की अगर हम बात करें तो इसमें भारत का अभी एक भी नेटवर्क शामिल नहीं है। यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क की अगर हम बात करें तो भारत में पांच क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क है यूनेस्को के इस कैटेगरी में। और यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट की अगर हम बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया बारह पहले था और एक अब हो गया टोटल तेरह। तो इस तरह से यूनेस्को के इन लिस्ट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अगला जो टॉपिक है वो है रिपब्लिक डे चीफ गेस्ट, यानी कि आपको पता है कि एक परंपरा रही है हमारे देश में कि रिपब्लिक डे के अवसर पर किसी न किसी देश के प्रमुख को आमंत्रित किया जाता है एज अ चीफ गेस्ट। तो 2022 में मुख्य अतिथि के रूप में पहली बार मिडिल ईस्ट एशियाई कंट्रीज के पांच प्रमुखों को आयोजित किया गया है, जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के प्रमुखों को आमंत्रित किया गया है। और ऐसा पहली बार है जब मध्य एशियाई के पांच देशों को आमंत्रित किया जा रहा है। तो याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है 2021 में किसे आमंत्रित किया गया था? बोरिस जॉनसन। कौन है? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से वो उपस्थित नहीं हो पाए थे। तो इतनी बात को आप याद रखिएगा। अगला जो टॉपिक है वो फार्मूला वन वर्ल्ड टाइटल से रिलेटेड है। तो किन्होंने जीता है 2021 का फार्मूला वन वर्ल्ड टाइटल? तो मैक्स वेरस्टैपेन ने अबू धाबी अबू धाबी में आयोजित ग्रैंड प्रिक्स में लुइस हैमिल्टन को हराते हुए अपना पहला फार्मूला वन विश्व चैंपियनशिप का टाइटल जीता। कौन सी गाड़ी के ये ड्राइवर हैं? तो याद रखिएगा रेड बुल रेसिंग कार के साथ में ये अपना फार्मूला वन जो है आ, पहला टाइटल इन्होंने वर्ल्ड टाइटल जीता है। और इससे पहले डच ड्राइवर, ये पहले ऐसे डच ड्राइवर है जिन्होंने फार्मूला वन रेस कार जीता है। अच्छा, इनके फादर भी जो है वो एफ वन ड्राइवर हुआ करते थे जिनका नाम था जोस वर्स्टैपेन। ठीक है, ये इन्हीं के बेटे हैं। तो इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप याद रखिएगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। क्या? मिस यूनिवर्स 2021, किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो मिस यूनिवर्स 2021 भारत की हरनाज संधू ने जीता है 2021 का खिताब। नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और 21 साल बाद किसी भारतीय ने यह खिताब जीता है। इससे पहले 2000 में लारा दत्ता ने यह खिताब जीता था और इससे पहले उन्नीस सौ चौरानवे में सुस्मिता सेन ने यह खिताब जीता था। तो इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा, सुस्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे, दो हज़ार में लारा दत्ता और अभी 2021 में हरनाज संधू, यानी कि भारत अभी तक तीन बार मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है।
ठीक 21 साल बाद किसी भारतीय ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता, इसलिए पता होना चाहिए। हरनाज संधू ने इसराइल के इलियट में आयोजित सत्तरवां मिस यूनिवर्स 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। तो कहाँ आयोजित किया गया था, कौन सा संस्करण था, ये भी आप याद रखिएगा। और मिस यूनिवर्स इससे पहले दो भारतीय जीत चुकी हैं, लारा दत्ता और सुष्मिता सेन, इस बात को याद रखिएगा। अगला जो है वो है ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से संबंधित, इंपॉर्टेंट है। दोनों संस्करण यानी कि फिफ्टी सिक्स्थ 2020 के लिए और फिफ्टी सेवेंथ 2021 के लिए एक साथ प्रदान किया गया। तो याद रखिएगा कोविड नाइन्टीन की वजह से 2020 में प्रदान नहीं किया गया था, तो 2021 में प्रदान किया गया है। और आपको पता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारत में सर्वोच्च सम्मान है। और किन्हें प्राप्त हुआ है तो दामोदर मौजो, जो कि कहाँ के रहने वाले हैं, गोवा के रहने वाले हैं, इन्हें फिफ्टी सिक्स्थ ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। और इसके अलावा नीलमणि फुकन, जो कि असम के रहने वाले हैं, कहाँ के रहने वाले हैं ये भी याद रखिएगा, इन्हें फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोनों का नाम आप जरूर याद रखिएगा। इसके अलावा अब यहाँ पर आपको इस पुरस्कार से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी याद रखना है। तो इस पुरस्कार को शुरू कब किया गया, तो 1961 में पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। किन्हें दिया जाता है, तो हमारे संविधान में है एट शेड्यूल, और इस एट शेड्यूल में जो है टोटल कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है, 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। और 22 भाषाओं के अलावा 2018 में अंग्रेजी भाषा को भी इसमें शामिल किया गया। और पहले अंग्रेजी भाषा के ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले शख्सियत का नाम क्या है, तो उनका नाम है अमिताभ जैन, सॉरी अमिताभ घोष इनका नाम है, अमिताभ जैन नहीं, अमिताभ घोष। और ये अभी तक एकमात्र ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित अंग्रेजी भाषा के साहित्यकार हैं, इनका नाम भी आप याद रखिएगा। चलिए अगला जो टॉपिक है वो भारत के पहले सीडीएस बिपिन रावत जी से संबंधित है। एक बहुत ही दुखद घटना हुआ December 2021 में, जो कि हमारे देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत, जिनका हेलीकॉप्टर 8 December 2021 को क्रैश हुआ तमिलनाडु के कुन्नूर में, और हेलीकॉप्टर का नाम था एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर, जो कि एक रशियन की मदद से, रशियन कंपनी की मदद से इस हेलीकॉप्टर को तैयार किया गया था। और भा-, भारत में अभी तक जितने भी हेलीकॉप्टर यूज़ किए जाते हैं उसमें सबसे विश्वसनीय हेलीकॉप्टर ये माना जाता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री खुद इस हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करते हैं। तो एक भरोसेमंद हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ एम आई सेवनटीन तमिलनाडु के कुन्नूर में, जिसमें सीडीएस, हमारे देश के सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी समेत कुल 14 लोगों का निधन हो गया।
ठीक है, चलिए तो यहाँ पर सीडीएस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जनरल विपिन रावत जो है वो हमारे देश के पहले सीडीएस थे। सीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। कार्य क्या करता है? तो तीनों सेनाओं के बीच में आपस में समन्वय बिठाना, तालमेल बिठाना और तीनों में किस प्रकार से आधुनिकता की आवश्यकता है, तीनों की ज़रूरतों को पूरा करने में सरकार को रिकमेंड करना सीडीएस का मुख्य रोल था। ये डायरेक्ट रक्षा मंत्री और प्रधानमंत्री को रिपोर्ट करते थे। इनका हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो नई दिल्ली में ही था और 24 December 2019 को पहले सीडीएस के रूप में जनरल विपिन रावत को नियुक्त किया गया। इनका कार्यकाल कोई फिक्स नहीं था, लेकिन ऐसा कहा जाता था कि पैंसठ वर्ष की उम्र तक कोई इस पद पर रह सकते थे। ठीक है, तो सीडीएस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा। डेविस कप 2021, तो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा जाता है, कई बार पूछा गया है कि डेविस कप किस खेल से संबंधित है, तो डेविस खेल संबंधित है टेनिस से। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार लोग फुटबॉल लगा के आ जाते हैं। तो डेविस कप 2021 का को रूसी टेनिस महासंघ ने जीता है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डेविस कप का फाइनल जो है रूस के डेनियल मेदवेद मेदवेदेव और आंद्रे रुबलेव के बीच खेला गया, जिसमें रूस के डेनियल मेदवेद ने यानी कि रूसी टेनिस महासंघ ने यह खिताब जीता और एंड्री रुबलेव को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना गया। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर के बारे में भी आप याद रखिएगा। डेविस कप को टेनिस का वर्ल्ड कप भी कहा जाता है, यानी कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है। यह पुरुष टेनिस में एक अंतर्राष्ट्रीय टेनिस इवेंट है और डेविस कप की महिला कैटेगरी की अगर हम बात करें तो इसे बिली जीन किंग कप के नाम से जाना जाता है। तो महिला कैटेगरी में भी याद रखिएगा, यह अंतर्राष्ट्रीय टेनिस टेनिस महासंघ द्वारा आयोजित किया जाता है और इसे पहली बार 1900 में अमेरिका और ब्रिटेन के बीच एक सहयोगी मैच के रूप में खेला गया था। ठीक है, चलिए अगला जो टॉपिक है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाल ही में गीता गोपीनाथ को आईएमएफ का पहला डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारतीय अमेरिकी मूल की हैं गीता गोपीनाथ और इन्हें हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली उप प्रबंधक निदेशक यानी कि डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है और इस संगठन में शीर्ष भूमिका निभाने वाली ये पहली भारतीय होंगी। और उप प्रबंधक निदेशक का जो ये पद है आईएमएफ में जो प्रबंधक निदेशक होते हैं यानी कि जो मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं उसके बाद ये दूसरा पोस्ट है, यानी कि आप इसे शीर्ष पोस्ट कह सकते हो। और भारतीय अमेरिकी गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली उप प्रबंधक निदेशक बन गई हैं। तो इस तरह से आप इनके बारे में याद रख सकते हो। अगर हम इनकी बात करें गीता गोपीनाथ की, तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में पहली मुख्य अर्थशास्त्री भी नियुक्त की गई थी। इनका जन्म अगर हम बात करें तो 1971 में कोलकाता में हुआ था। दिल्ली विश्वविद्यालय से इन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। उसके बाद वॉशिंगटन विश्वविद्यालय से इन्होंने अपने आगे की पढ़ाई की और प्रिंसटन विश्वविद्यालय से इन्होंने पीएचडी भी किया और 2018 में इन्हें आईएमएफ का मुख्य अर्थशास्त्री अपॉइंट किया गया था। तो 2018 से ये जो है आईएमएफ से जुड़ी हुई हैं।
ठीक बात, चलिए इसके बाद World Athletics Woman of the Year का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ, इस बात को याद रखिएगा। तो ये प्राप्त हुआ अंजी, अंजू बॉबी जॉर्ज को। वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वुमन ऑफ द ईयर का अवार्ड से नवाजा है 2021 के लिए। किस लिए दिया गया है? तो युवा लड़कियों में खेल की भावना पैदा करने के लिए, उन्हें जागरूक करने के लिए, उन्हें खेल सिखाने के लिए इस पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। अंजू बॉबी जॉर्ज जो है वो कहाँ की रहने वाली हैं? तो केरल की रहने वाली हैं, याद रखिएगा। इनकी उपाधि की अगर हम बात करें कि कौन-कौन से इन्होंने उपलब्धियां प्राप्त किया, तो 2005 में वर्ल्ड एथलेटिक्स फाइनल में स्वर्ण पदक जीता था। 2013 में पेरिस में आयोजित वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लंबी कूद में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट बन गई थी। 2004 में ओलंपिक में इन्होंने छठवां स्थान प्राप्त किया था। अंजू को 2022 में अर्जुन पुरस्कार, 2004 में पद्मश्री और 2003 में खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। उस समय खेल रत्न पुरस्कार, सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार क्या हुआ करता था? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जो कि अब किस नाम से हो गया है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। अगला जो टॉपिक है वो बार बारबाडोस दुनिया का सबसे नया गणतंत्र बन गया है, रिपब्लिक कंट्री बन गया है। ठीक, तो अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का सबसे नवीनतम गणतंत्र देश कौन सा है, तो बारबाडोस है। ब्रिटिश उपनिवेश बनने के लगभग 400 के बाद बारबाडोस जो है दुनिया का सबसे नया गणराज्य बन गया है। कैरेबियन जो द्वीप है वहीं पर एक कंट्री है बारबाडोस, जहां पर महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का राज्य हुआ करता था। उन्हें इस पद से हटा दिया गया और डेम सैंड्रा प्रुनेला मेसन को जो है बारबाडोस का राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाला गया और ये बारबाडोस गणराज्य के पहले राष्ट्रपति होंगे, नाम याद रखिएगा। और मेसन को अक्टूबर 2021 में बारबाडोस के पहले राष्ट्रपति बनने का जो है वो चुना गया था बनने के लिए। ठीक है, बारबाडोस की अगर हम बात करें तो इसका लोकेशन आप ध्यान रखिएगा, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है, यानी कि United States of America, Mexico, Canada, ये सब। और ये है आपका साउथ अमेरिका, यहाँ पर ब्राज़ील आ जाता है, यहाँ पर आपका वेनेजुएला आ जाता है, गुयाना आ जाता है, और इन दोनों के बीच में है आपका कैरेबियन सी, और यहीं पर है कैरेबियन कंट्रीज, और ये है आपका बारबाडोस। बारबाडोस की राजधानी की अगर हम बात करें तो इसका राजधानी है ब्रिज टाउन। बारबाडोस का अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो 439 किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। अगर हम इसके पॉपुलेशन की बात करें तो इसका पॉपुलेशन है लगभग 28 लाख। ठीक बात, तो चलिए बारबाडोस के बारे में भी आप याद रखिएगा। तो ये था हमारा पूरा नेशनल इंटरनेशनल current affair December का। तो पूरी तरह से जितनी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को हमने कवर किया है, कोशिश किया है कि आपका हर टॉपिक कवर हो। इसका पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा? टेली, टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, तो वहाँ विजिट करें, पीडीएफ प्राप्त करें, 24 घंटे के बाद अपलोड हो जाएगा। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.